स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट न्यूज़ में। जैसे कि आप सभी class 12 के विद्यार्थी जितने भी हैं, जो आप 2024-26 के सेशन में जो एडमिशन कराने के लिए OFSS के माध्यम से ऑनलाइन किए थे और जिसका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, उसके लिए आयोग की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के बीच भौकाल मचाने के लिए आ गया है। वो बड़ी खुशखबरी क्या है कि अब आप अगर एडमिशन के लिए ऑनलाइन नहीं कराए थे, first second third merit list में नाम नहीं आया था, तो अब आपको यहाँ चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आयोग की तरफ से एक बहुत बड़ी खबर यह है कि अब आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा, यानी कि जिस डायरेक्ट एडमिशन को हम लोग Spot admission के नाम से जानते हैं, तो Spot admission की तारीख जो है ना आयोग की तरफ से घोषित कर दी गई है। जो विद्यार्थी, सुनिएगा ध्यान से, जो विद्यार्थी इंटरमीडिएट में एडमिशन लेने के लिए, सबसे पहले क्या है ना कि आयोग की तरफ से एक प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस का नाम क्या है कि आप OFSS के माध्यम से, यानी OFSS के माध्यम से आप एडमिशन लेने के लिए आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो आपको क्या करना होता है, आपका first merit list, second merit list, third merit list आयोग की तरफ से जारी किए जाते हैं। अब उसमें फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया तो आपका कॉलेज का नाम आएगा, अगर नाम अगर कॉलेज में आ गया, अगर आपका नाम आ गया तो समझिए तो आपका कॉलेज में एडमिशन हो गया। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, सेकंड मेरिट लिस्ट में इंतजार करते हैं, सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, थर्ड मेरिट लिस्ट में। लेकिन यहाँ पर आयोग की तरफ से बड़ी खबर क्या है, सुनिएगा ध्यान से, मैं पढ़ करके डायरेक्ट सुना रहा हूँ। बोल रहा है कि इंटरमीडिएट की शिक्षा प्रदान करने वाले राज्य के शिक्षण संस्थानों में सत्र 2024-26 के लिए ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन हेतु बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा तीन चरणों में नामांकन सूची जारी करने के उपरांत रिक्त सीटों पर अब Spot admission की सुविधा दी जा रही है। आपने समझा ये क्या कह रहा है आयोग? आयोग कह रहा है कि तीन चरणों में मेरिट लिस्ट जारी की गई थी, इसके बावजूद भी अगर आपका नहीं हुआ है या आप ऑनलाइन कराए ही नहीं थे तो अब डायरेक्ट आपका एडमिशन कॉलेज में हो जाएगा। उसका प्रोसेस भी जान लीजिए। देखिए प्रोसेस क्या है, सुनिएगा। विद्यार्थी जो Spot admission में, मैंने स्पॉट नामांकन कराना चाहते हैं, Spot admission के तहत एडमिशन कराना चाहते हैं, नामांकन कराना चाहते हैं, तो उनको क्या करना होगा, सुनिएगा। सबसे पहला बात कि Spot admission कौन कराएगा, सुनिएगा। वैसे विद्यार्थी जिनका चयन तृतीय चयन सूची में भी नहीं हुआ है, यानी कि first second third merit list आने के उपरांत उसमें आपका नाम नहीं आया, तो वैसे विद्यार्थी डायरेक्ट Spot admission ले सकते हैं। दूसरा, वैसे विद्यार्थी जिन्होंने अभी तक OFSS के माध्यम से आवेदन नहीं दिया है, ठीक है ना, यानी कि जो विद्यार्थी आवेदन ही नहीं किया है, तो वैसे विद्यार्थी भी Spot admission कराएंगे। अब आइए थर्ड नंबर क्या कह रहे हैं आयोग की तरफ से, वैसे विद्यार्थी जिन्होंने OFSS के में चयन होने के बाद भी नामांकन नहीं लिया है, नामांकन नहीं लिया, मान के चलिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया और वो एडमिशन नहीं लिया, सेकंड मेरिट लिस्ट में आया, नाम आया नहीं लिया, थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आया लेकिन नहीं लिया, जो एडमिशन की तारीख तय की गई थी कि थर्ड मान के चलिए कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट आया था और फर्स्ट मेरिट लिस्ट के दौरान आपको एडमिशन की तारीख तय की गई थी आयोग की तरफ से, उस बीच आपने एडमिशन नहीं लिया। सेकंड मेरिट लिस्ट आया, सेकंड मेरिट लिस्ट की एडमिशन की तारीख तय की गई थी कि इतना तारीख से लेकर इतना तारीख के बीच में आपको एडमिशन ले लेना है, फिर भी आपने नहीं एडमिशन लिया। थर्ड मेरिट लिस्ट आया, थर्ड मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद उसमें आपका नाम आ गया और काउंसलिंग के लिए आप कॉलेज में नहीं गए, एडमिशन नहीं लिए, दिए गए नामांकन की अवधि में आपने एडमिशन नहीं करा तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। वैसे विद्यार्थी जिन्होंने ओ एफ एस एस चयन होने के बाद भी नामांकन नहीं लिया तो वो भी विद्यार्थी Spot admission के भागीदार है। आप सुनिएगा ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है, स्पॉट नामांकन के लिए महत्वपूर्ण तिथियाँ सुनिएगा। दिनांक 12/8/2024 को संस्थानों में रिक्त सीटों का विवरण ओ एफ एस एस पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है, यानी 12 ही तारीख को अपलोड कर दिया गया है। अब 12 तारीख से लेकर के, चूंकि कल 12 था, आज 13 तारीख, आज हमारा वीडियो अपलोड हुआ, थोड़ा सा लेट हो गई, सॉरी इसके लिए। तो 12 तारीख को ही ये अपलोड कर दिया गया, 13 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे Spot admission के लिए। अब सुनिएगा ध्यान से, चूंकि Spot admission डायरेक्ट कॉलेज में जा करके किसी टीचर को पकड़ के डायरेक्ट डॉक्यूमेंट देकर के एडमिशन नहीं करा सकते, एडमिशन डायरेक्ट ही हो रहा है। सुनिएगा ध्यान से, डायरेक्ट ही एडमिशन हो रहा है, लेकिन आपको एक प्रोसेस वही करना है जिस प्रोसेस से सारे विद्यार्थी, चाहे इससे होगा ये ना कि जो Bihar board के पोर्टल पर जितने भी विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन कराएंगे ना तो वो लिस्टेड स्टूडेंट हो जाएंगे। इसलिए आयोग के तरफ से उनका कहना है कि आप सभी विद्यार्थी जो Spot admission में जाना चाहते हैं, Spot admission कराना चाहते हैं, तो उनको सबसे पहले ऑफिसेस के माध्यम से जिस तरीके से first second third merit list आने के उपरांत उसके पहले जो विद्यार्थी ऑनलाइन कराए थे सेम उसी तरीके से वही प्रोसेस दो दिन के अंदर डेट दिया गया है, 12 और 13, ठीक है ना। और 12-13 के बीच में आपको क्या कर लेना है, आपको ऑनलाइन करा लेना है। और वो जो रिसीविंग मिलेगा वो दिनांक 14/8/2024 से 17/8/2024 के बीच आप उस कॉलेज में जा कर के नामांकन करा सकते हैं जिस कॉलेज में आप कराना चाहते हैं। हो गई बात क्लियर। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर नामांकन के बाद संबंधित संस्थानों द्वारा दिनांक 18/8/2024, अब यहाँ आपका काम नहीं है, संस्थानों की बात है, तक नामांकित विद्यार्थियों की सूची O F S S portal पर अपडेट किया जाएगा। ठीक है, उक्त प्रक्रिया में किसी प्रकार की कठिनाई होने पर हेल्पलाइन नंबर जो नहीं लगता है, लेकिन हो भी सकता है कि लग भी जाए, बट मैंने जितना बार भी ट्राई किया है नहीं लगता है। तो था ना ये न्यूज़ बहुत ही ज़बरदस्त और आप सभी विद्यार्थियों के बीच भौकाल मचाने वाला न्यूज़ था। ये न्यूज़ ही नहीं बल्कि आपके करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ऐसे विद्यार्थी जो सत्र 2024-26 में एडमिशन लेने से वंचित रह गए हैं, जो ओ एफ एस एस के माध्यम से अपना ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरे थे, जिस जो विद्यार्थी काउंसलिंग के पात्र नहीं हुए थे, जो विद्यार्थी एडमिशन के पात्र नहीं हुए थे, वैसे विद्यार्थी डायरेक्ट जो है ना कि अब उनका एडमिशन होने वाला है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी आयोग की तरफ से आपके चेहरे पर हंसी लाने वाली एक न्यूज़ है, आपके कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो क्यों ना इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए ताकि सभी विद्यार्थी जो 2024-26 में एडमिशन लेना चाहते हैं वो जाकर के एडमिशन ले सके और इसका फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।